Hello friends, welcome in Garima Shah's kitchen. Mother's Day special video में आज हम बनाएँगे टू लेयर्स वाला Chocolate Cake, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इस मदर्स डे पे या किसी की बर्थडे या एनिवर्सरी पे किसी स्पेशल के लिए केक बना सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पर इसको आसान तरीके से कढ़ाई पर ही बनाएँगे, क्योंकि माइक्रोवेव सबके पास अवेलेबल नहीं होता है। तो एक कढ़ाई मोटे पैंदे वाली मैंने यहाँ पर ली है, जिसको मैंने गैस पर रख दिया है। अब कढ़ाई में मैंने नमक डाल दिया है। मैं रेगुलर इस नमक का यूज़ केक बनाने में करती हूँ, इसलिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें एक स्टैंड रख देंगे और कढ़ाई को 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर गर्म होने देंगे। आपके पास स्टैंड नहीं हो तो कढ़ाई में आप छोटी प्लेट को भी उल्टा रख सकते हैं। अब केक बनाने के लिए मैं राउंड टिन ले रही हूँ। इसमें वन टीस्पून बटर डाल देंगे और इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मैंने यहाँ पर राउंड टिन लिया है, आप चाहें तो कोई सी भी शेप का टिन ले सकते हैं। इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, बॉटम से भी और साइड से भी, ताकि जब हम इसमें केक का मिक्सचर डालें तो वो चिपके ना। मैंने बटर पेपर को राउंड शेप में काट लिया है, जिसे हम इसमें लगा देंगे। यदि आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप मैदा भी स्प्रेड कर सकते हैं। बटर पेपर को सेट करके इसको ऊपर से भी ब्रश से ग्रीस कर देंगे। एक बाउल में हाफ कप फ्रेश दही ले लेंगे। यहाँ पर आप दही को टेस्ट करके चेक कर लीजिएगा, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अब इसमें हाफ कप बटर ऐड कर देंगे। आप चाहे तो विदाउट फ्रेगनेंस वाला ऑयल भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप केक के अच्छे टेस्ट के लिए बटर का ही यहाँ पर यूज़ करें। अब इसमें वन कप पिसी हुई चीनी डाल देंगे और इसे हैंड विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जब तक कि ये तीनों चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हो जाए। मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब एक चलनी बाउल के ऊपर रख देंगे और इसमें वन कप मैदा डाल देंगे। साथ ही साथ half cup cocoa powder, one teaspoon baking powder और one fourth teaspoon baking soda डालकर इसे अच्छे से छान लेंगे, ताकि मिक्सचर बनाते वक्त इसमें कोई लम्स ना आए। अब इसे वापस से हैंड विस्कर से मिक्स कर लेते हैं। चॉकलेट फ्लेवर केक सभी को पसंद आता है। कई लोग तो इसे वैनिला आइसक्रीम के साथ भी खाना पसंद करते हैं। अब हाफ कप दूध जो कि रूम टेम्परेचर पर है, उसे हमें रुक रुक कर डालना है और मिक्सचर को चलाते जाना है। जितना अच्छे से हम इसे फेंटेंगे उतना ही केक में अच्छा स्पंज आएगा। यहाँ आप देख सकते हैं मिक्सचर की कंसिस्टेंसी। जब भी आप केक बनाएं इस तरह की कंसिस्टेंसी आपकी रहनी चाहिए। अब मिक्सचर को केक टिन में डाल देंगे और टैप कर लेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, टिन की साइज़ का हाफ क्वांटिटी का ही आपका मिक्सचर होना चाहिए, क्योंकि बेक करते टाइम ये फूलता है।
कढ़ाई भी हमारी गर्म हो गई है। अब टिन को कढ़ाई में 30 से 40 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे और गैस की फ्लेम हमें लो मीडियम पर ही रखनी है। करीब 35 मिनट्स पूरे हो गए हैं। इसे केयरफुली चेक कर लेते हैं कि अच्छे से बेक हो गया है या नहीं। उसके लिए हम यहाँ पर टूथपिक का यूज़ कर रहे हैं। टूथपिक इजीली निकल जाए तो इस पर कोई मिक्सचर की लेयर ना लगे तो समझ लीजिएगा ये अच्छे से बेक हो गया है। और हो सकता है आपके बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक ना हो तो बेक करने में थोड़ा टाइम और लग सकता है। टिन को हमने बाहर निकाल कर स्टैंड पर रख दिया है। इसने साइड में स्पेस छोड़ दी है क्योंकि हमने इसके बॉटम और साइड में ग्रीसिंग की थी। अब इसे 15 मिनट के लिए एक साफ कपड़े से ढक कर रख देंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए और इसकी ऊपर की सरफेस ड्राई ना हो। अब आइसिंग के लिए one cup whipping cream bowl में डाल देंगे। यहाँ मैं नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। ये मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। साथ ही साथ इसमें one fourth cup powder sugar add कर देंगे। वन फोर्थ कप से थोड़ा सा कम कोको पाउडर ऐड कर देंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। पहले हैंड विस्कर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बीटर मशीन चलाते टाइम कोको पाउडर उड़े ना। यहाँ पर मैंने कोल्ड व्हिपिंग क्रीम का यूज़ किया है जो आइसक्रीम ब्रिक के फॉर्म में आती है, इसलिए बाउल के नीचे मैं आइस नहीं रख रही हूँ। यदि आपकी क्रीम चिल्ड ना हो तो आप बाउल के नीचे आइस रख ले। वीडियो में आपको आगे बता दूंगी कि मैंने कौन सी व्हिपिंग क्रीम का यहाँ पर यूज़ किया है। इसे करीब चार से पाँच मिनट तक बीट करते रहेंगे जब तक ये इस फॉर्म में पीक ना बना ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रीम अच्छे से व्हिप्ड हो गई है। हमें इतनी ही इसे थिक रखनी है। जब हम बाउल को उल्टा करें तो क्रीम गिरे ना। अब एक बाउल में मैंने टू टेबल स्पून शुगर पाउडर ले लिया है। उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर शुगर सिरप रेडी कर लेंगे, जो कि हमारे केक के बेस के ऊपर लगाने के काम आएगा। केक बेस ठंडा हो गया है। अब इसे साइड से चाकू की हेल्प से कट कर लेंगे ताकि इसे निकालने में आसानी रहे। अब इस तरीके से प्लेट को ऊपर लगाकर टर्न कर देंगे ताकि बेस हमारा इजीली निकल जाएगा। अब इस बटर पेपर को सॉफ्ट हैंड से रिमूव कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बेस एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बन गया है। अब केक को सीधा करने के लिए उसके ऊपर मैंने राउंड कार्डबोर्ड रख दिया है। अब प्लेट को हम टर्न कर देंगे। दो लेयर में बनाने के लिए इसको बीच में से हम कट कर लेंगे। चाकू से सॉफ्ट हैंड से इसको बीच में से कट कर लें। चाकू आपका स्मूथ होना चाहिए। जिगजैग वाला चाकू से इसकी शेप यहाँ पर बिगड़ सकती है। इसको दो पीसेस में हमने कट कर लिया है। अब कार्डबोर्ड पे थोड़ी सी विप करी हुई क्रीम लगा देंगे ताकि केक हमारा एक ही जगह सेट रहे। अब इस फर्स्ट वाली लेयर को हमने यहाँ पर रख दिया है और जो शुगर सिरप हमने बनाया था उसको अच्छे से इस पर डाल देंगे ताकि केक के बेस में भी अच्छी तरीके से स्वीटनेस एब्जॉर्ब हो जाए। पाइपिंग बैग में विप करी हुई क्रीम को मैंने डाल लिया था। इस वाले बेस पर भी अच्छी तरीके से क्रीम लगा देंगे और उसे स्प्रेडर से चारों तरफ से अच्छी तरीके से फैला देंगे।
यहाँ पे जो टॉप वाली लेयर थी उसकी अनइवन पार्ट को मैंने नहीं काटा था, क्योंकि हम उसे उल्टा करके क्रीम वाले पार्ट के ऊपर रख देंगे। और जिस तरीके से हमने फर्स्ट वाली लेयर पर शुगर सिरप लगाया है, उसी तरीके से सेकंड वाली लेयर पर भी उसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे। वापस से इस वाली लेयर पर चारों तरफ से अच्छी तरीके से क्रीम लगा देंगे और उसे चारों तरफ से स्प्रेड कर देंगे। इस बार थोड़ी क्रीम ज़्यादा लगानी है क्योंकि हमारा टॉप पार्ट है और बाकी के राउंड साइड की वॉल पर भी अच्छी तरीके से क्रीम लगा देंगे, जिससे केक का बेस अच्छी तरीके से कवर हो जाए। केक के बेस को भी हमने क्रीम से अच्छे से कवर कर दिया है। अब इसको करीब हाफ एन आवर के लिए फ्रीज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। chocolate ganache बनाने के लिए 200 ग्राम के करीब डार्क कंपाउंड चॉकलेट मैंने यहाँ पर ले ली है। यहाँ पर ganache के लिए डार्क कंपाउंड चॉकलेट का ही यूज़ करें, ये मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। अब चॉकलेट को हमने एक बाउल में डाल दिया है, साथ ही वन कप व्हिप क्रीम इसमें ऐड कर देंगे। ये सनराइज डेली व्हिप क्रीम है जो ब्रिक की फॉर्म में आती है, उसका हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें वन टेबल स्पून बटर भी ऐड कर देंगे। चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए मैंने टी पॉट में थोड़ा पानी डाल दिया है, उसे बॉईल होने देंगे। अब इस बाउल को इस पर रख देंगे ताकि चॉकलेट स्टीम से मेल्ट हो जाए। चॉकलेट मेल्ट हो गई है, अब इसे थोड़ा सा नॉर्मल होने के लिए छोड़ देंगे। करीब हाफ एन आवर कंप्लीट हो गया है। फ्रिज से मैंने केक को बाहर निकाल लिया है। chocolate ganache को केक के ऊपर डाल देंगे ताकि चॉकलेट की कोटिंग केक पर आ जाए और इसे चारों तरफ से कवर कर देंगे। साइड की बाउंड्री पर भी आप इस तरीके से chocolate ganache को लगा सकते हैं।
chocolate ganache बनाने के लिए डार्क कंपाउंड चॉकलेट का ही यहाँ पर यूज़ करें। इससे केक का टेस्ट बिल्कुल वैसा ही लगेगा जैसा हम मार्केट से लाते हैं। ये 500 ग्राम करीब 180 रुपीज़ की मार्केट में इजीली मिल जाती है, जिससे इस साइज़ के चार केक आप इजीली रेडी कर सकते हैं। इसे वन ईयर के लिए आप फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं और भी चीज़ों को बनाने के लिए डार्क कंपाउंड चॉकलेट का यूज़ कर सकते हैं। Chocolate Cake बनकर हमारा रेडी है। अब इसकी हम गार्निशिंग कर लेते हैं। गार्निशिंग करने के लिए मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट को ग्रेट कर लिया है, वो ही मैं इसकी बाउंड्री पर डाल रही हूँ। आप और किसी भी तरीके से इसे गार्निशिंग करना चाहें तो भी यहाँ पर कर सकते हैं। So it's a time to cut now. तो आप इसी आसान तरीके से जब भी आपका मन चाहे इस केक को बना सकते हैं। वाह, इतना soft, delicious and yummy cake बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। तो फटाफट से ये केक बनाएं और कमेंट में मुझे बताना ना भूलें कि ये केक आपको कैसा लगा। Share your pics on Instagram, link is in description. Stay home, stay safe. Thank you so much. जय जिनेंद्र।